हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेके आया हूं जो कल इंट्राडे मार्केट में आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। प्रॉपर टेक्निकल व्यू के अकॉर्डिंग ये दोनों ही स्टॉक आप लोगों को अपडेट किए जा रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से होने वाला है। और साथ में दोस्तों जो कल दो स्टॉक दिए थे जिनका आज इंट्राडे में कैसा परफॉर्मेंस रहा है वो भी मैं आपको अपडेट करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मार्केट का अपडेट दे देता हूं। तो आप देख सकते हो आज मार्केट में काफ़ी अच्छी तेजी थी, लेकिन दोस्तों मार्केट क्लोज होते होते क्या रहा, गिरावट का मूवमेंट देखने को मिला। ठीक है, उसके साथ ही देखेंगे 29 स्टॉक पॉजिटिव थे, 21 स्टॉक नेगेटिव, जिसमें से टॉप गेनर के लिए चेक कर सकते हो, साथ में टॉप लूजर की लिस्ट भी देख के चल सकते हो। तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है जो कल हमें इंट्राडे में जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं, लेकिन कल के दो दो स्टॉक है उनके परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमारा जो फर्स्ट स्टॉक था वो था अस्ट्रल लिमिटेड का, जिसे हमने बाय करने का बोला था और बाय करने का बोला था दोस्तों सात सत्रह सौ सत्तर से टारगेट दिया था सत्रह सौ नब्बे का, ठीक है, और एसएल दिया था सत्रह सौ साठ रुपये का। ठीक है, तो स्टॉक को आप देखिए प्रीवियस क्लोज सत्रह सौ बावन, ओपन होता है सत्रह सौ इकहत्तर, मतलब हमारी पोजीशन से ऊपर ओपन होता है। ठीक है, उसके बाद सत्रह सौ पचहत्तर का हाई लगाता है। हमने एक्सपेक्टेशन किया था कि स्टॉक क्या करें दोस्तों, थोड़ा दूर देने की कोशिश करें कि अगर वो ओपन भी होता है ना तो हमारी पोजीशन से थोड़ा नीचे ओपन हो, लेकिन वो हुआ हमारी पोजीशन से ऊपर ही ओपन। ठीक है, जिसके कारण दोस्तों क्या देखने को मिला, हाई लगाया, ठीक है, और उसके बाद लो लगाया। ऐसा नहीं किया कि दोस्तों हाई लगाने के बाद फिर नीचे आया फिर ऊपर गया, ये भी होता तो हम सेकंड टाइम भी मोमेंटम लेने की कोशिश करते हैं। तो इसमें हम पोजीशन ही नहीं, नहीं ले पाए और ना ही ट्रेडिंग कर पाए, तो हमें दोस्तों ना तो लॉस हुआ ना प्रॉफिट हुआ। ठीक है, चलिए सेकंड स्टॉक को देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड स्टॉक था हमारा मुथूट फाइनेंस का, जिसे भी हमने बाय करने का बोला था और हमने बाय करने का बोला था दोस्तों बारह सौ पाँच रुपये से टारगेट दिया था बारह सौ पच्चीस का, ठीक है, और एसएल दिया था दोस्तों ग्यारह सौ पंचानवे का। तो आप देख सकते हो स्टॉक ओपन हुआ बारह सौ एक रुपये, सही जगह ओपन हुआ, ठीक है, पोजीशन को एग्जीक्यूट भी किया, हाई भी गया और उसके बाद दोस्तों स्टॉक नीचे आया, जो हमारा दस पॉइंट का था वो एसएल देखे गया। ठीक है, तो अस्ट्रल में ट्रेडिंग नहीं कर पाए, मुथूट फाइनेंस में ट्रेडिंग किया तो दस पॉइंट का हमें लॉस हुआ। ठीक है, तो ये था हमारा दोस्तों कल का परफॉर्मेंस। अब इसी अकॉर्डिंग दो स्टॉक है जो कल हमें जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले, तो जो फर्स्ट स्टॉक है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा फर्स्ट स्टॉक है वो है टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा की अगर मैं बात करता हूँ तो सवा दो परसेंट की गिरावट के साथ स्टॉक ग्यारह सौ इकहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे पे क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था ग्यारह सौ अंठानवे रुपये बीस पैसे। स्टॉक ओपन होता है बारह सौ नौ रुपये, हाई लगाता है बारह सौ तीस रुपये पचास पैसे और लो लगाता है ग्यारह सौ अड़सठ रुपये पचास पैसे। तो इस अकॉर्डिंग स्टॉक का मोमेंटम रहा। स्टॉक के वॉल्यूम की कंडीशन अगर देखें तो ऑलमोस्ट तिरपन लाख क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेडिंग करते देखने को मिली है। अब इसके टेक्निकल चार्ट पर चलते हैं, कल के लिए क्या मूवमेंट मिलता है ये देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने टेक महिंद्रा का चार्ट पैटर्न ओपन किया है और 15 मिनट का कैंडल चार्ट लगाया है। अब देखिए, अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों टेक महिंद्रा के चार्ट के लेवल्स की, तो देखिए बारह सौ बीस रुपये का लेवल, ठीक है, जो हमें एक अच्छा खासा लेवल देखने को मिलता है। बीच में बारह सौ रुपये का लेवल जो भी एक अच्छा खासा देखने को मिलता है, ठीक है, और नीचे के साइड में ये ग्यारह सौ अस्सी रुपये का लेवल। ये तीनों लेवल काफ़ी अच्छे हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए टाइम कितना बिताया, यहाँ पर भी रिजेक्शन लिया, यहाँ पर भी टाइम बताया, सपोर्ट लिया, रिजेक्शन बनाया, ठीक है। उसके साथ अगर आप देखेंगे तो आप देखिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये का लेवल कितना इंपॉर्टेंट है। नीचे यहाँ पर सपोर्ट बनाया, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पर भी बनाया, जब उसको ब्रेक ब्रेकडाउन दिया तो नीचे वॉल्यूम की जो कंडीशन थे सेलर्स की वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली, ठीक है। लेकिन स्टॉक गिरना चालू कहाँ से हुआ, बारह सौ बीस रुपये के लेवल से, जहाँ से पहले भी स्टॉक गिर चुका है, ठीक है। सपोर्ट हर बार उनने दोस्तों ग्यारह सौ अस्सी रुपये के लेवल पे लिया, वहाँ से स्टॉक ऊपर भी गए, ऊपर जाने के बारह सौ के ऊपर भी गए, लेकिन दोस्तों इस बार क्या हुआ, जब स्टॉक ऊपर आया ग्यारह सौ अस्सी का लेवल भी लिया, ठीक है, लेकिन फिर ऊपर जाने की कोशिश करी लेकिन उसको होल्ड नहीं कर पाया और उसमें गिरावट आ गई, ठीक है। तो इसी अकॉर्डिंग हम स्टॉक को क्या करेंगे, शॉर्ट करके चलेंगे, क्योंकि हर बार दोस्तों ग्यारह सौ अस्सी रुपये के लेवल को काफ़ी इंपॉर्टेंट दे रहा था, लेकिन इस बार नहीं दे पाया और नहीं स्टॉक ने बारह सौ रुपये के लेवल को भी सिंगल हैंड में टेस्ट किया, ठीक है। तो हम इसको शॉर्ट करेंगे, क्या है लेवल वो अपडेट कर देता हूँ। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। जब कल की डेट में अगर हमें ये स्टॉक दोस्तों मिलता है, कहाँ पर हमें ये स्टॉक मिलता है ग्यारह सौ साठ रुपये के आसपास, तो हम इस लेवल से इसको शॉर्ट करने, ठीक है। उसके साथ ही दोस्तों टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो ग्यारह सौ पैंतालीस का टारगेट लेंगे, जो होगा हमारा पंद्रह पॉइंट का, ठीक है। और उसके साथ ही एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट अपडेट करता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारा Profit Guru F and call का Telegram channel, जहां पर डेली बेसिस पे से बेहतरीन ऑप्शन के कॉल्स देते हैं। आज भी इंडिगो का कॉल्स दिया, ठीक है, ढाई सौ का लॉट था, लेकिन दोस्तों इसमें पाँच पॉइंट का टारगेट दिया, लेकिन टारगेट तो नहीं हिट हो पाया। लेकिन दोस्तों दो पॉइंट में हमने प्रॉफिट बुक करके निकल गए। क्यों? क्योंकि मोमेंटम हमें मार्केट का उस समय गड़बड़ होते देखने को मिला था, नौ बज के पच्चीस मिनट के आसपास आप चेक कर सकते हो। तो हमने बोल दिया कि प्रॉफिट को बुक करके चलिए, ठीक है। तो वहाँ पर दो पॉइंट का बुक कर लिया प्रॉफिट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके साथ ही देखिए दोस्तों डेली बेसिस पे से बेहतरीन लेवल्स देते हैं जहां पर आप ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। उसके साथ ही दोस्तों आप लोगों के लिए फ्री में हेल्प सेंटर भी ओपन है, वो भी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछना है, टेक्निकल, फंडामेंटल, स्विंग रेट, कुछ भी चीज़ें अगर आपको पूछना है तो आप ये कॉन्टैक्ट नंबर, ये व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए, व्हाट्सअप करिए, टेलीग्राम आईडी पे एसएमएस करिए, प्रॉपर तरीके से आप लोगों को रिप्लाई देंगे, प्रॉपर तरीके से आप लोगों को हर चीज़ को समझाएंगे, ठीक है। तो ये जो Telegram channel है ना हमारा, आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी लेकर आया, इसको ज्वाइन करिए और दोस्तों इन अपॉर्चुनिटी को दोनों हाथ से गेन करिए। इस Telegram channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, जो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम एसएल की तरफ। दोस्तों इसके एसएल की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो हम इसको ग्यारह सौ सात से अगर शॉर्ट करें तो हम ग्यारह सौ अड़सठ का एसएल लेके चलेंगे, जो होगा हमारा आठ पॉइंट का, ठीक है। तो टेक महिंद्रा में इस अकॉर्डिंग हमें कल पोजीशन बनानी है। अब चलते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर।
दोस्तों सेकेंड स्टॉक है माइंडट्री, ठीक है। माइंडट्री की अगर मैं बात करता हूं तो ये भी एक सवा परसेंट की गिरावट के साथ स्टॉक तीन हज़ार बत्तीस रुपये के आसपास क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था तीन हज़ार सत्तर रुपये, स्टॉक ओपन होता है इकतीस सौ नौ रुपये, ठीक है। बड़ा सा गैप अप ओपनिंग लेता है, हाई लगाता है इकतीस सौ बहत्तर रुपये अस्सी पैसे और लो लगाता है उनतीस सौ सत्तासी रुपये, ठीक है। काफ़ी बड़ा मोमेंटम रहा। वॉल्यूम देखेंगे तो बारह लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम भी देखने को मिला है। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, कल के लिए क्या मोमेंट मिलेगा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो माइंडट्री का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। माइंडट्री के चार्ट पैटर्न की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो 15 मिनट का कैंडल चार्ट लगा हुआ है। अब इसमें देखिए, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट लेवल एक ही दिख रहा है, वो भी दूर से, वो भी 3050 का है, ठीक है। स्टॉक ऊपर तो रहा, ऊपर ओपन भी हुआ, ऊपर गया भी, लेकिन उसको होल्ड नहीं कर पाया, सडनली नीचे आया। अब नीचे जाने के बाद फिर से दोस्तों उसको क्या किया, रिजेक्शन दिया, जहाँ पर पहले भी काफ़ी बार स्टॉक उसको रिजेक्शन सपोर्ट दे चुके हैं और हर बार उसको छूने के बाद वो स्टॉक नीचे ही आया है। अब नीचे आया तो दोस्तों सबसे परेशान परेशानी का कारण यही देखने को मिला कि बीच में आ गया था एक साइकोलॉजी नंबर जो था तीन हज़ार का। खैर रिकवरी की एक्सपेक्टेशन का था कि तीन हज़ार पचास का लेवल फिर ऊपर की साइड ब्रेक करेगा, लेकिन दोस्तों नहीं, फिर से उसको छूने के बाद स्टॉक नीचे आया। तो अब वो नीचे आया तो दोस्तों यही है कि अगर वो कल की डेट में ये स्टॉक तीन हज़ार रुपये का लेवल जैसे कि यहाँ पर ब्रेक हुआ है, आप देख सकते हो जैसे ये, ठीक है, तो ब्रेक अगर कर देता है तो स्टॉक हमें दोस्तों फिर और नीचे जाते देखने को मिल सकता है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम स्टॉक को क्या करेंगे, शॉर्ट करेंगे कल की डेट में, ठीक है। तो क्या है लेवल वो अपडेट कर देता हूँ। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। अब लेवल्स की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो लेवल्स हमें मिलेंगे थोड़ा दूर से, क्योंकि गैप अप ओपनिंग और गैप डाउन ओपनिंग काफ़ी बड़ी बड़ी है स्टॉक लेता है, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं दोस्तों, स्टॉक को शॉर्ट करते हैं उनतीस सौ सत्तर रुपये से। ये लेवल अगर मिलता है तो ठीक है, अदरवाइज हम फिर इसको वॉच ही करेंगे। टारगेट की मैं बात करता हूँ तो अप्रोक्सीमेट उनतीस सौ चालीस, मतलब तीस पॉइंट का टारगेट लेके जरूर चलेंगे, ठीक है। और एसएल की अगर मैं बात करता हूं तो फिक्स तीन हज़ार का लेके चलेंगे, जो होगा तीस पॉइंट का। वन इस टू वन का आर आर रेशियो लेके चल रहे हैं माइंडट्री में, क्योंकि काफ़ी बड़ा स्टॉक और काफ़ी वोलेटाइल स्टॉक है, ठीक है। तो माइंडट्री और टेक महिंद्रा में यह है दोस्तों हमारी टेक्निकल एनालिसिस। आपकी टेक्निकल एनालिसिस क्या बोलती है, आप उस अकॉर्डिंग ट्रेडिंग करिए, ठीक है। उसके साथ ही बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप लोगों को कुछ भी दिक्कत आती है तो पूछिए, टेलीग्राम में ज्वाइन होइए, ठीक है। और दोस्तों आपका जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर है उनसे कंसल्ट जरूर करिए, ठीक है। फिर इसके बाद पोजीशन बना के काम करिए। और एक और इंपॉर्टेंट ट्रिक बताना चाहूँगा दोस्तों, देखिए हमने जो भी टारगेट दिया ना उसका बिल्कुल भी आप वेट ना करें। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ये हादसा हो जाता है, एक पॉइंट से टारगेट मिस हो गया, पचास पैसे से मिस हो गया, ठीक है। तो इसके लिए क्या करिए, अगर आपको दो पॉइंट, पाँच पॉइंट, दस पॉइंट, पंद्रह पॉइंट ऐसा अगर आपको प्रॉफिट दिख रहा है ना, तो खुद से बुक करके निकल जाइए करंट में, टारगेट का बिल्कुल भी वेट ना करें। अगर यही चीज़ आपकी ट्रेडिंग में भी अगर आप यूज़ करोगे ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। जहां लॉस का चांस आपको काफ़ी ज़्यादा रहता था वो एकदम ना का बराबर रहेगा, ठीक है। तो ये है दो बेहतरीन कल के लिए इंट्राडे के टिप्स, ठीक है। तो ये वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।